अदमि आपके साथ ऐसे सेयर, इसे आप स्टोर हो और भी बनाने के लिए एक बड़ा और इसमें बॉल भी यूदरे साथ प्रक्राइब डाल ली हूं फूरी प्रकुषकर कारी है तो उसके साथ्सक्राइब कंपर नमक , है फिसार्ट मेर सबुए इस यादा च्लाइब छाइब तेल सब्सक्राइब up यह फिसार्ट इस्पे व roughly 50 आजवायन ओसें और डाल पर मैंगे ये अधा च्ममच श्लाइब प्रण मिर्श घ्ला पाउडर बी। जाला के चब्रटा याँ धिल्यां नहीं करते हैं अब थोड़ा थोड़ा पानी दाला है , तो अधोड़ा ने ले लेकिंगे , now we are the 1-2-2-3-4-7-7-7-8-7-8-7-4-7-6-8-9-9-1-9-1-9-9-9-9-9-8-9-9-9-9-0-2-9-9-9-9-9-9-9-9-7-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-10-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9-9 यहां पर मैंने यह 8 तयार कर लिया है और इसके बाद इस आटे को हम रख देंगे किसी दूसरे बरतन में धुआ कर चिर्फ फार इसन मिनट के लिए तो आटे को मैं धुदूरे और दूसरे आटा तयार करेंगे विल्पुल बृदी हसाल नमकन स्वाथका नुसार cannail तो आच्वायन के में तरके ना दिधिसी तरेके तेली नमक से बत्ले 1 चुताई कप टेल डाला एक चुताई कप का जबा गया चूताई कप 1-8 टेल डाल भीlor जाता है मैं नास्ते को सुना कम पानी लगा ईसे मुझे तयार करने में अर्ग हल्डी डालने से भाष creation का नेकिते हऩ़ा है हाथ होपर लगा लेंगे थोड़ा सा देल क्यूंकि बहुता हाथओ पी चिपकता है हाथभी यह पर मैंने थोड़ा सा Edit तेल लगा लिया है और अब बेसन को अच्छे से मिला लेंगे तो बेसन को भी हम रख देंगे 5-7 मिनट के लिए तो दोनों चीज़े 5-7 मिनट पर रख देते हैं उसके बाद आगे का प्रसेस करेंगे और यहां पर मैदे को रखे हुए 5-7 मिनट हो गए हैं तो एक बार मैदे काफी चिकना से हो गया है इसके बाद इसे हम दो पार्ट में डिवाइड करेंगे तो यहां पर मैसे नाइप से कट कर ले रही हूं और इसकी लोई तयार कर लेंगे तो बड़ी सी लोई तयार करनी है यहां पर एक मैदे की बड़ी सी लोई मैंने बना ली है और इसी तरीके तो यहां पर हमारा जो बेसन है वो भी तयार हो गया है तो इस बोल को रखेंगे साइड में और यह हमने मैदे की लोही बनाई है इसके भी हम पराबर equally दो पार्ट में डिवाइट कर लेंगे बेसन को भी और इसकी हम बढ़ी सी लोही बना लेंगे शुरू शुरू में बेशन काफी चिपक रहा था लेकिन अब बिल्कुल नहीं चिपक रहा है हाथों में तो इस तरीके से हमारी एक बड़ी सी बेशन की भी लोई बन गई है और यहाँ पर मैंने ये बेशन और मैदे की लोईया बना के तयार कर लिए है ही कथने अब आरी याथी इने बेलने की तो इससे पहले हम बेल लेते हैं उस सबसे पहले मैने लिया है ये मैदी ऀमी और इसमें हम थोड़ा सा मैदा घउम कर लेंगे और इसे बड़ी सी रोटी साब बेल के तयार करें गlorा GUY प्रेक्षण एक यूचे मिलें ड़िए या माद लकाता था जरुणा, लगा वज़ीज़ बेली है यह पर चप्ले को साइच का बेल के लगा है, अइस रोटी को रखते हैं यहां पर इस रोटी को मैं प्लेट में रख देती हूं और मैदे की दोनों रोटियों को पहले हम बेल लेंगे उसके बाद हम बेसन की रोटियों को बेल लेंगे मैदे की यहां पर मैंने दो बड़ी बड़ी रोटियां बेल के तयार कर ली है और अब बारी आती है बेसन की रोटी की तो जैसे हमने मैदे की बेली है बिल्कुल उसी तरीके से इसमें भी हम थोड़ा थोड़ा सूखा अटे लगाते हुए इसे भी बेल लेंगे तो बहुत ही असानी से बेल जा रही है बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि यह गेहों की आटे की रोटी है कहीं क्रैक नहीं पड़ रही ह आखे तो इस तरीके से उठाओ ताहर करेंगे यहां पर मैंने एक बेशान की रोटी लिए यह देखिए इसकी तिकनस कर बहुत ही सुंदर लग रहा है इसके बाद हम सबसे पहले रखेंगे चकले पर यह मैदे वाली रोटी तो यहां पर मैदे वाली मैंने रोटी रख दिये जोड़ने अबेशे त्यूसम्न और कि नहीं तो पहत् informing कि भिषा नहीं दूलेख लिए चंटली quantity धैज साइज का कृष्टी कर लिया है इसके बाद हम लगाएंगे उसके पर बेसन वाली ज तो यहां पर इस तरीके से इस पर मैंने लगा दिया है यह बेसन वाली रोटी और अब करेंगे इसे फोल्ड तो बस इसे हम एक दो बार इस तरीके से हम कर देंगे ताकि आपस में अच्छे से चिपक जाए हातों से थोड़ी सी चकले से यह बढ़ी हो गई है इस तरीके से करने से तो यह देखिए रोल मारा इतना सुंदर भी लग रहा है देखने में यह और इसके बाद अब इसे करेंगे कट तो यहा हां पर इसे मैं कट कर देती हूँ कई इसका अच्छा नहाता इसके बाद से करते हैं कट ई ход बिल्कुल लोई के शेप में आ जाएगा यह तो इस तरीके से मैंने थूड़ा से शेप दे दिया है हाथों से और इसे प्रेस कर देंगे सब च्राइगे कैसे मादे को से पंदानि यहां पर इस तरीके से मैदे की सब करेंगे हैं तेल को तेल को मीडियम गरम करना है और एक करके जो हमने यह मठियां बनाई है वह डाल देंगे तो अच्छे से इन्हें गैस के फिलिम को मीडियम तूलो रखते हुए यहां पर नाशता है दोनों तब से अच्छे लिए Kita बची होई काकुत करने मठिया पर मैं करेंज को अच्छे से अब हेए राए के दूप करना है तो पर समयरतित एक आपर पर करेंगे przep में के अच्छे मμέस्तों ताइव करेंगे UNचे शक्यषक दूब यहां यह ठाज़िए इस तरही बची होई सारी त्यार करना है इसके स यहां पर मैंने यह सभी मत्रियां बहुत अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राइ कर लिए तो यहां पर हमारी यह बेसन और मैदी वाली जो मत्रियां है वह बिल्कुल तयार हो गई हैं तो इन्हें आप शाम की चाय के साथ निज्वाइ कर ही सकते हैं काफी दिनों तक रख सकते हैं विल्कुल भी खराब नहीं होगा और घर में भी आप इसे काफी टाइम तक स्टोर कर करके रख सकते हैं नहीं खराब होगा यह तो इस तरीके से आप यह मठ्रियां बनाएं और अच्छा लगने पर फैमिलि फ्रेंस में भी शेयर कीजें और मैं बढ़े हैं।